वन युवा सेवाएँ एवं खेल मंत्री राकेश पठानिया ने करीब चौरासी लाख रुपए की लागत के स्वास्थ्य उपकेंद्रों का लोकार्पण किया और साथ ही नूरपुर चौगान मैदान में 10 करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले बहुउद्देशीय खेल स्टेडियम की आधारशिला भी रखी। इस मौके पर पठानिया ने कहा कि ये सब मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर सरकार की उपलब्धियाँ हैं।
वन युवा सेवाएँ एवं खेल मंत्री राकेश पठानिया ने शुक्रवार को नूरपुर में स्थानीय चौगान मैदान में 10 करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले बहुउद्देशीय खेल स्टेडियम की आधारशिला रखी। इस दौरान उन्होंने बताया कि इस स्टेडियम में बैडमिंटन, टेनिस, वॉलीबॉल, बास्केटबॉल, कुश्ती, जूडो, कराटे, कबड्डी, जिम्नास्टिक के साथ साथ 400 metre athletic track, gym hall और 44 दुकानों का निर्माण किया जाएगा। इसके अतिरिक्त यहां पर पावर जिम का भी निर्माण किया जाएगा। उन्होंने बताया कि 15 माह के भीतर इस स्टेडियम का निर्माण कार्य पूरा कर लिया जाएगा। राकेश पठानिया ने कहा कि स्टेडियम में एक समय में 100 पुरुष व महिला खिलाड़ियों के लिए ठहरने की व्यवस्था के अतिरिक्त 2200 दर्शकों के बैठने की क्षमता होगी। उन्होंने कहा कि इस जगह पर आउटडोर व इंडोर स्टेडियम में 100 गाड़ियों की पार्किंग की सुविधा विकसित की जाएगी। राकेश पठानिया ने कहा कि करीबन चौरासी लाख रुपए की लागत से स्वास्थ्य उपकेंद्र के लोकार्पण भी किए गए हैं।
लगभग लगभग चौरासी लाख रुपए की इसमें जो राशि व्यय की गई है वो सारी की सारी इसी सरकार के माध्यम से हुई है। और इसके अलावा एक नूरपुर का इंडोर स्टेडियम और आउटडोर स्टेडियम दोनों का प्रोजेक्ट, क्योंकि मुझे पता है नूरपुर स्टेडियम के कई बार पत्थर लग चुके हैं और कई बार इसके ऊपर ड्रामेबाजी हो चुकी है, पर अब की बार मैं ये इस उम्मीद के साथ ये हमने काम किया कि ये इंडोर का किया और प्लस बार छः ट्रैक का 400 मीटर का एथलेटिक स्टेडियम और उसके बाहर सैर करने के लिए सवेरे लोगों के लिए पूरी व्यवस्था और पार्किंग के नब्बे गाड़ियों के नीचे व्यवस्था और ऊपर पूरी एक मार्केट जिसमें अठतीस दुकानें बनेंगी, उसमें बेसमेंट भी बनेगा और उसके ऊपर बैंक्स के लिए प्रोविजन भी किया जाएगा। ये W Y S S youth and sports services इसकी ऑक्शन करेगी और ऑक्शन करके उसी पैसे के साथ इसका जो है कंस्ट्रक्शन करके हम उसको एक साल के अंदर अंदर ये जो है हैंड ओवर कर देंगे।
सिटी चैनल के लिए नूरपुर से संजीव महाजन की रिपोर्ट।